नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं किरण यादव। आज हम बात करेंगे झारखंड की। झारखंड विधानसभा में सोरेन सरकार ने विश्वास मत हासिल कर लिया है। इक्यासी मेंबर्स वाली विधानसभा विधानसभा में सोरेन सरकार ने 48 वोट पाए हैं और इसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने विधानसभा से वॉकआउट कर दिया और उसके बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की तरफ से ट्वीट कर कर भारतीय जनता पार्टी पर कटाक्ष किया गया है। उनकी तरफ से कहा गया है, उन्होंने ट्वीट किया है कि जीते हैं हम शान से, विपक्ष जलते रहे हमारे काम से। तो इसी मुद्दे पर आज मैं अपने साथियों के साथ चर्चा करूंगी। सबसे पहले मैं इस पर प्रतिक्रिया लेना चाहूंगी अपने साथी दीपक से। दीपक, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की तरफ से ट्वीट किया गया है कि जीते हैं हम शान से, विपक्ष जलते रहे हमारे काम से।
देखिए, लगातार हेमंत सोरेन की कुर्सी पर सवाल खड़े किए जा रहे थे कि क्या वो खुद इस्तीफा दे देंगे या सुप्रीम कोर्ट के फैसले से उनकी विधायकी जा सकती है। राज्यपाल के भी कुछ इस मामले में फैसले थे, राष्ट्रपति शासन तक की बात आ गई थी इस मामले में, क्योंकि जो इतिहास रहा है झारखंड का उसको देखते हुए ऐसे कयास लगाए जा सकते हैं। बीते इक्कीस सालों में छः मुख्यमंत्री बदल चुके हैं, ग्यारह बार से ज़्यादा सरकारें बदलने की खबरें हैं। तो ऐसी जब बातें सामने आती है तो हेमंत सोरेन भी यहाँ पर कहीं ना कहीं सरकार से बड़ा हेरफेर कर सकते थे। लेकिन आज जो विश्वास मत प्रस्ताव उन्होंने खुद रखा वो सबसे चैलेंजिंग बात थी। अरविंद केजरीवाल ने इससे पहले यहाँ पर दिल्ली की राजनीति में bjp को झटका दिया था, आज हेमंत सोरेन की सरकार ने bjp को झटका दिया, लेकिन वहाँ bjp कम से कम खड़ी तो थी, आज तो वॉकआउट कर दिया bjp ने। और जो jmm, congress और बाकी निर्दलीय विधायकों का समर्थन मिला वो अच्छी बात थी कि वो दो हज़ार उन्नीस के बाद ही बरकरार है। और जब भी कैश कांड सामने आया था उसमें कोई भी यहाँ पर महाराष्ट्र का एक उदाहरण दिया जाता है कि एकनाथ शिंदे नहीं बना, वरना शिंदे की तरह सेंधमारी की जाती है, पार्टी अलग कर दी जाती है। इसके बाद झारखंड में चर्चा इस बात की भी थी कि रायरंगपुर से ही निकली थी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भी, और कल्पना सोरेन के नाम की भी चर्चा थी, लेकिन उन्होंने ये कहा था कि झारखंड से एक निचली महिला को आगे बड़े पद पर लाकर यहाँ पर सरकार गिराने के फैसले पर थे, क्योंकि बार-बार उनका एग्जाम्पल दे रहे हैं। हेमंत सोरेन को कह देते हैं कि परिवारवाद की राजनीति में आगे बढ़ रहे हैं, पिता की विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं, अपने दम पर कुछ नहीं है। तो वही चीज bjp निशाना बनाती है। गृह युद्ध की बात करते हैं, यानी तीखे बोलों की बात करते हैं, इसको लेकर सवाल थे, इसी वजह से हेमंत सोरेन फंसते नजर आए। लेकिन आज जो दहाड़ लगाई हेमंत सोरेन ने, उस पर यहाँ पर उनकी तारीफ भी हो रही है, लेकिन जो अन्य कांड है जैसे दुमका कांड या अंकिता मामला, उस पर उनके जो अभी तक फैसले होने थे वो नहीं देखने को मिले, क्योंकि रिजॉर्ट की राजनीति में फंसे थे। लेकिन इसके बाद हो सकता है फैसले देखने को मिले। लेकिन झारखंड की स्थिति बदलते बदलते बची और कल्पना सोरेन को लेकर जो चर्चाएं थी उनकी चर्चाएं आगे भी होती रहेंगी।
ठीक है, आम आदमी पार्टी की तरफ से विधायकों को खरीदने के आरोप लगाए जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी पर। कहा जा रहा है कि हर एक विधायक को 20-20 करोड़ रुपए में खरीदा जा रहा है। तो ऐसे में झारखंड की जो सरकार है, सोरेन सरकार, उनकी तरफ से आज खुद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की तरफ से ये आरोप लगाया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी पर कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से विधायकों को खरीदा जा रहा है, तो इस पर दीपक आप क्या कहेंगे?
देखिए, लगातार जब यहाँ पर बात आ रही है खरीद फरोख्त की, तो इसको शिकायत करने भी कहीं ना कहीं आपके नेता द्रौपदी मुर्मू तक जाएंगे, उनके पास शिकायत भी करेंगे और जो जीएसटी का मामला है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे गंभीर मुद्दा यही बन चुका, अगर आम आदमी पार्टी के जो कहीं ना कहीं दावे हैं अगर सच होते हैं तो जनता को लूटा जा रहा है। उनका ये कहना है कि दूध, दही, छाछ सब पर जीएसटी लगाया जा रहा है, जिससे पचहत्तर सौ करोड़ आ रहा है और छः हज़ार तीन सौ करोड़ रुपये इन्होंने विधायकों की खरीद फरोख्त पर खर्च किए। तो ऐसी बात है तो आम जनता तो यहाँ पर नाराज़ होगी इस मसले पर। लेकिन ये दो हज़ार चौबीस की लोकसभा चुनाव से पहले अगर खुलासा होता है तो bjp फंस जाएगी। लेकिन ये ना भूले केंद्र सरकार है, केंद्र सरकार के हाथ में कितनी बड़ी ताकतें होती हैं, किसी से छुपा नहीं है। लेकिन आपके नेताओं के दावे भी सही हो सकते हैं, क्योंकि यही आरोप उद्धव ठाकरे ने भी लगाए थे, यही आरोप बिहार की सत्ता में भी अभी जब मणिपुर में कुछ बड़े विधायकों ने यहाँ पर जेडीयू छोड़ा, bjp में शामिल हो, वहां पर भी लगाए गए। यही आरोप हेमंत सोरेन ने कैश कांड पर भी लगाए थे। तो अगर एक मंत्री या एक नेता कहे तो समझ भी आता, लेकिन सारे राज्यों से यही विपक्षी नेताओं का कहना है तो जरूर ये गंभीर मुद्दा है।
तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाए जा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी विधायकों को खरीद रही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का जो ऑपरेशन लोटस है, देखिए वो दिल्ली में काम नहीं किया, बिहार में काम नहीं किया और अब ऐसे में झारखंड पर में भी काम नहीं किया। तो ऐसे में मैं अपने साथी आसिफ से पूछना चाहूंगी कि आसिफ, भारतीय जनता पार्टी का लोटस ऑपरेशन का ऑपरेशन लोटस काम नहीं किया झारखंड में, आप क्या कहेंगे?
देखिए, जिसकी नीयत खराब होती है उनकी मंशा कभी पूरी नहीं होती है। और नीयत खराब मतलब ये कि जिस तरीके से bjp कोशिश ये कर रही थी कि उन्हें बारह विधायकें चाहिए थे, उन्हें सरकार बनाना था, इसलिए उन्होंने congress के तीन विधायकों को फंसाने की कोशिश की, उन्होंने सीबीआई भिजवाए, उन्होंने उनके विधायकों को परेशान किया।
नियत खराब मतलब?
इसको बोलते हैं नीयत खराब होना। और ये को, कोशिश यही कर रहे थे कि किसी भी तरह उनकी सरकार बन जाए, जो नहीं हुआ और मुझे लगता भी नहीं कि होगा। यही बात देखिए, हेमंत सोरेन की सदस्यता को रद्द करने की कोशिश की गई, तो यही हकीकत है और यही वजह है कि आज देखिए फिर से जो है हेमंत सोरेन ने अपना बहुमत साबित किया है। और मुझे लगता है कि देखिए जो है आने वाले वक्त में भी वो बेहतर कर पाएंगे। congress से मिलकर उनकी सरकार रही है। देखिए, bjp की मंशा ही यही रही है कि ज़्यादातर जो है विपक्ष को तोड़ो, फूट करो और राज करो, लेकिन उनकी मंशा कामयाब नहीं हुई। यही वजह से मैंने शुरुआत में ही कहा कि उनकी नीयत ही खराब है दरअसल।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाए जा रहे हैं कि वो विधायकों को खरीदती है, ऐसे मनीष सिसोदिया की तरफ से भी आरोप लगाए गए, आम आदमी पार्टी की तरफ से भी आरोप लगाए गए, लेकिन तब उनसे कहा गया कि कोई प्रूफ दिखाए, लेकिन उनके पास कोई प्रूफ नहीं है और उनकी तरफ से अभी तक ऐसा कोई प्रूफ सामने नहीं आया। तो आप कैसे कह सकते हो कि भारतीय जनता पार्टी की नीयत ही खराब है, क्योंकि तब उनसे प्रूफ मांगा गया कि आप अपने कोई प्रूफ सामने रखे, तो उनकी तरफ से कुछ भी नहीं रखा गया।
बिल्कुल, देखिए किरण जी एकदम सही सवाल है, लाजमी सवाल है और यही चीज़ तो मैं भी bjp से पूछ रहा हूँ कि ठीक है विपक्ष ने आरोप लगाए, आप उसके यहाँ ईडी सीबीआई तो भेज रहे हैं, आप मुझे इसका भी आप भी हिसाब दे दीजिए अगर बड़ी ईमानदार आदमी है तो, कि आप शिंदे गुट के इतने विधायकों को आपने असम के गुवाहाटी में रखा, जो स्पेशल फ्लाइट आप भेज रहे थे, करोड़ों का खर्चा हुआ, वो उतने पैसे आप कहाँ से लाए, इसका आप हिसाब हिसाब दे दीजिए।
झारखंड की सरकार के पास इतना फिर रुपए कहाँ कहाँ से आए, क्योंकि उन्होंने भी तो अपने विधायकों को छत्तीसगढ़, नहीं नहीं झारखंड,
नहीं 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 उन्होंने अपने विधायक, एक्सक्यूज मी, उन्होंने अपने विधायकों को रायपुर और छत्तीसगढ़ में इसलिए भेजा ताकि सेफ हो सके और bjp खरीद ना सके।
वहां पर जो इतने लग्जीरियस रिजोर्ट, वहां पर जो इतने लग्जीरियस रिजोर्ट
और वो गए हैं, मैम आपने देखा नहीं है, वो फ्लाइट से नहीं गए हैं, वो बस से गए हैं।
तो रुके तो है ना वो, एक सेकेंड एक सेकेंड, वो होटल में मैं जिसकी मैं जिसकी बात कर रही हूँ आप वो सुनिए ना, लेकिन वो जहाँ पर रुके हैं वो लग्जीरियस रिजॉर्ट में ही तो रुके हैं ना, जिसका एक कमरा, एक रात का कमरा शायद लाखों रुपए का है।
अब वो उस बस से गए हैं जिस बस से गरीब जाते हैं, वो उस उस फ्लाइट से नहीं गए हैं जिस फ्लाइट से bjp के एमएलए जाते थे। वो लेकिन रेडिसन होटल जैसे तो नहीं है ना कि वहाँ विधायक जाके महाराष्ट्र के नाचेंगे, नागिन डांस करेंगे, एंजॉय करेंगे, जनता इसके लिए पैसा नहीं दी है। ये वहाँ पे गए थे रायपुर में, रायपुर में रायपुर में वहाँ पे गए थे जहाँ पे congress का मीटिंग होता है, ये वहाँ पे गए थे जहाँ पे congress का मंथन होता है।
तो झारखंड की जनता ने,
और ये उनका
लेकिन ऐसे में जो छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री, भारतीय जनता पार्टी के जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, उनकी तरफ से यही कहा जा रहा है कि देखिए अगर हम हरियाणा की बात करें तब हरियाणा में ये विधायकों, हरियाणा के विधायक भी छत्तीसगढ़ में आए। अब अगर हम बात करें झारखंड की तो वहाँ के भी सारे जो विधायक है ये भी आए कहाँ पर, छत्तीसगढ़ में। तो ऐसे में उन उस पूर्व मुख्यमंत्री की तरफ से ये आरोप लगाया जा रहा है कि छत्तीसगढ़ का कोई आशियाना है, यहाँ की जनता के रुपए से ही जो जितने तमाम विधायक आ रहे हैं उन्हें मुर्गा खिलाया जा रहा है, दारू पिलाई जा रही है।
ये वही हरियाणा का जब जिक्र कर ही दिया आपने, यही वही खट्टर साहब है जो किसानों को गाली देते हैं, यही वो खट्टर साहब है जो किसानों को मवाली, आतंकवादी, देशद्रोही कहते हैं, किसानों के सर फुड़वा देते हैं। आपने देखा होगा कि किस तरह से हरियाणा के करनाल में सर फोड़ दिया गया। इस नहीं, मैं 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 वही उसी पे आ रहा हूँ।
छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री की बात करें,
तो आप इसी से अंदाज़ा लगाइए कि उनकी मंशा क्या हो सकती है। तो bjp अब सिर्फ congress पे आरोप लगाना देखिए एक अलग बात है, लेकिन आज आप सरकार में आप है तो आपकी जवाबदेही है कि आप उसको जो है जवाब दे दीजिए, आप उससे भाग नहीं सकते हैं। सिर्फ आरोप प्रत्यारोप तो, तो होता ही रहता है, लेकिन जो फैक्ट बात है उस पर आप जवाब दीजिए ना। आपने हरियाणा में भी congress को तोड़ने की कोशिश की, आपने देखी जब चिंतन शिविर हुआ congress का, उस वक्त जो है हुड्डा जी को कैसे उन्होंने परेशान किया।
congress को तोड़ने की कोशिश करी या फिर congress खुद ही टूट रही है? अगर हम बात करें वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद की, उन्होंने तो खुद ने कहा है कि मुझे घर छोड़ने पर मजबूर किया गया है। और अगर हम कुलदीप बिश्नोई की बात करें तो उन्होंने भी ऐसे ही आरोप लगाए, तो वो तोड़ने की कोशिश की है या फिर खुद ही टूट रही है?
अब क्या कीजिएगा, जिस नेता को, विधायक को सत्ता की मलाई खाने की आदत पड़ जाती है ना, वो किसी भी हद तक गिर सकता है। गुलाम नबी आज़ाद को थोड़ी सी शर्म ही नहीं आती, पचास सालों से congress में रहकर खा रहे थे, जिस थाली में उन्होंने खाया वहीं छेद कर दिया। आ, उन्होंने जनता के लिए क्या दिया या congress को क्या दिया?
उनका तो आरोप ये है कि राहुल गांधी के जितने भी फैसले हैं वो पीए लेते हैं, उनके गार्ड्स लेते हैं।
आज एक मिनट, एक मिनट, आज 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 सुनिए ना, पहले सुनिए, क्लियर बात आज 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 सुनिए ना, पहले ये सुनिए ना, छोड़िए ना, वो मोदी जी भी बहुत जाके बिरयानी खाते हैं पाकिस्तान में, लेकिन बोलते तो नहीं है ना, तो पहले सुन लीजिए पूरा।
तो उसके बाद मैं ये कह रहा हूँ, तो उसके बाद ये कि जहाँ मैं था, माफ़ कीजिए, गुलाम नबी आज़ाद पे, तो क्या कह रहे हैं भाई साहब, इन्होंने congress को क्या दिया मुझे ये बता दीजिए ना। आज मोदी जी की तारीफ करते हैं कि भाई देश के सबसे अच्छे नागरिक हैं, ईमानदार पीएम मोदी जी हैं। भाई आप विपक्ष में रह रहे हैं, आपने इस्तीफा दिया, आज आपकी तारीफ शुरू हो गई। ये बोलिए कि bjp में जाके मलाई खाना, आज congress विपक्ष का रोल अदा कर रही है, मजबूत होने की कगार पर है तो आप भाग रहे हैं। तो ऐसे भगोरो भगोरो लोगों से जो है राहुल गांधी डरती नहीं है। राहुल गांधी का कल अपने रामलीला में देखिए मुद्दों बेरोजगारी महंगाई के खिलाफ कैसे आवाज़ उठा रहे हैं, तो इनकी आवाज़ तो मोदी जी को नहीं सुनाई देगी, गुलाम नबी आज़ाद की तुरंत सुनाई दीजिएगी। क्यों? क्योंकि जम्मू कश्मीर में मजबूत करना है। तो देखिए पूरे खेल को
ये वही राहुल गांधी है जो अपने खुद के परिवार को नहीं संभाल पा रहे हैं और अब ऐसे में भारत गुलाम नबी आज़ाद एक बड़ा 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 एग्जाम्पल है।
गुलाम नबी आज़ाद कौन है भाई? भाई bjp में वो जाने वाले हैं, उनके साथ गठबंधन करने वाले हैं, तो, तो बुराई करेंगे।
नहीं, एक सेकंड, जाने वाले, देखिए राजनीति में कुछ नहीं कहा जा सकता, आप ये बोल रहे हो कि जाने वाले, लेकिन गुलाम नबी आज़ाद आप कह रहे हो कि किसने कहा कि टूट रही है, तो गुलाम नबी आज़ाद तो सबसे बड़ा उदाहरण है ना।
गुलाम नबी आज़ाद उदाहरण किस बेस पे कह सकती हैं? कपिल सिब्बल साहब राज्यसभा चले गए अखिलेश के माध्यम से, तो सब देखिए जितने वरिष्ठ नेता जा रहे हैं वो तो मलाई खाने जा रहे हैं ना सत्ता के, वो जनता के फायदे के लिए थोड़ी ना जा रहे हैं। अगर जनता के हक के लिए आप आवाज़ उठाते तो आज देश में आपको पता है महंगाई कितनी है, आपको पता है बेरोजगारी कितनी है, आंकड़े जब आप देखेंगे
लेकिन कोई विपक्ष ये सारे मुद्दे तो उठा ही नहीं रहा है ना। उन्हें तो साल 2024, उन्हें साल 2024 में जो लोकसभा चुनाव होने हैं वो तो उन्हीं सब,
मुद्दे आप जैसे लोग नहीं उठा रहे हैं, मुद्दे आप जैसे मीडिया वाले लोग बिक गए हैं। मुद्दे आपको इसलिए नहीं दिखा रहा है क्योंकि आपके आंख कान बहरे हो गए हैं। क्योंकि कल रामलीला मैदान में क्या हुआ, किस मसले को लेकर इतना बड़ा जनसभा निकला, रैली निकला, आपने देखा क्या?
लेकिन congress इसी चीज के लिए ही जानी जाती है ना कि वो कोई भी मुद्दा एक स्ट्रॉन्ग वे से नहीं उठाती है कोई।
नहीं, ये आपकी मंशा है कि congress इसके लिए जानी जाती है, ये congress की मंशा नहीं है, ये bjp की मंशा है। तो पहले आप अपनी मंशा को ठीक कर लीजिए, फिर उसके बाद आपको समझ में आएगा कि विपक्ष होता क्या है। हकीकत ये है।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आसिफ आपका। तो जिस तरीके से आ, मैंने अपने सभी साथियों से इन तमाम मुद्दों पर जवाब लिए, तो अब झारखंड में देखिए हेमंत सोरेन ने अपना बहुमत आ, पास कर लिया है और ज़्यादातर वोट अपने हासिल कर लिए हैं, 48 वोट अपने पक्ष में लिए हैं। तो अब ऐसे में देखना ये होगा कि भारतीय जनता पार्टी जिसने वॉकआउट कर दिया विधानसभा से, तो अब ऐसे में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से क्या बड़ा कदम उठाया जाता है, कौन से अपने वो पत्ते अब खोलने वाली है झारखंड में। इसी तरह की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS। धन्यवाद।